Dear students, welcome you all in ChemistryDrive With Ravneet. तो मैंने प्रीवियस वीडियोस में जैसा कि आपको बताया है कि Alpha Decay क्या होता है, Beta Decay, radioactivity and radioactive element. So आज हम करेंगे कुछ Numericals जो कि रिलेटेड हैं to the Alpha Beta Decay. So उसके लिए सबसे पहले आपको ये याद रखना है, ये कुछ एलिमेंट्स हैं 81 से लेके 94 तक, तो आपको ये पता होना चाहिए बिकॉज जो हम Alpha Beta Decay के Numericals करने वाले हैं तो उसमें आपको क-, कुछ पता होना चाहिए कि अगर जैसे किसी का Alpha Decay होता है, जैसे रेडियम का अगर डिके होता है तो ये Alpha Decay के बाद किस एलिमेंट में चेंज होगा, अगर Beta Decay होता है तो किस एलिमेंट में ये चेंज होगा। तो इस तरह आपको ये जो है 81 से लेके 94 तक आप ये एलिमेंट्स याद रख लेने हैं और इसका इवन आप जो है, अ, कोई कोड वर्ड भी बना सकते हो इनको याद करने के लिए। सो, जैसा कि यहाँ पे मैंने फर्स्ट जो Numericals है, जैसा आप देख रहे हो कि फर्स्ट न्यूमेरिकल है कि अगर थोरियम जो है having the atomic mass 234 and atomic number 90, अगर ये डिसइंटीग्रेट होता है, ये टूट के एक आइसोटोप बना रहा है लेड 206 एटॉमिक मास एंड 82 एटॉमिक नंबर, तो बताइए कि इस डिसइंटीग्रेशन के दौरान कितने Alpha और Beta पार्टिकल्स जो हैं वो एमिट हुए हैं। तो बड़ा ही इसकी एक ट्रिक है, आसान तरीका है इसको करने का कि जब कभी भी आपको ऐसा कोई न्यूमेरिकल दिया जाए जिसमें कहा जाए कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट दूसरे एलिमेंट में जो है वो, अ, टूट रहा है, तो आपने क्या करना है, पहले आपने जो है एक इक्वेशन फ्रेम कर लेनी है इस तरह जैसे कि मैंने किया हुआ है। आपने जो है, अ, रिएक्टेंट वाला एलिमेंट वो लिख लेना है, फिर प्रोडक्ट लिखना है और एक्स आपने अज्यूम कर लेने हैं। सपोज कर लो X number of Alpha particle emit हो रहे हैं और Y number of Beta particle emit हो रहे हैं। और Alpha पार्टिकल्स की आपको रिप्रेजेंटेशन पता ही है कि आपके जो एटॉमिक मास है वो 4 यूनिट कम हो जाता है और एटॉमिक नंबर जो है वो 2 यूनिट कम हो जाता है। सो, इसके लिए अब आपने क्या करना है, कैसे सॉल्व करते हैं ऐसे न्यूमेरिकल। तो अगर आपने Alpha पार्टिकल्स निकालने हैं, आपको पता है कि during Alpha Decay there is a change in the atomic mass as well as atomic number, तो आपने इनका एटॉमिक मास जो है वो इक्वेट कर देना। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, आपने क्या करना है, एटॉमिक मास 234 is equal to 206 plus four x plus zero Y, ठीक है। सो आपने ये इक्वेट करके यहाँ से जो है एक्स की वैल्यू आपने निकाल लेनी है। इसी तरह अगर आपने सपोज कर लो Beta Decay के दौरान देखना है कि कितने Beta पार्टिकल्स एमिट हुए हैं, तो आपने एटॉमिक नंबर्स को इक्वेट कर देना। जैसे यहाँ पे मैंने किया 90 is equal to 82 plus two x minus Y. Two x इसलिए क्योंकि 2 जो है वो चेंज होता है, आपको पता है एटॉमिक नंबर 2 यूनिट्स चेंज होता है एक्स डिके जो है आपके पास Alpha Decay में, और जो आपके पास 1 यूनिट डिके जो है इंक्रीज होता है इन Beta डिके में एटॉमिक नंबर। तो इसलिए जब आप इक्वेट करोगे आपके पास y की वैल्यू आ गई सिक्स। इसका मतलब है कि जब थोरियम जो है वो लेड में चेंज हुआ तो उस दौरान जो है हमारे पास सेवन अल्फा पार्टिकल्स निकले हैं और सिक्स जो है बीटा पार्टिकल्स। तो आपके पास अब ये एस सी खेतरपाल की जो बुक है बीएससी में, उसका जो न्यूक्लियर केमिस्ट्री चैप्टर है उसमें ये कुछ अनसॉल्व्ड न्यूमेरिकल्स जो है वो दिए हुए हैं, ये वाले। तो ये अनसॉल्व्ड न्यूमेरिकल्स के मैंने यहाँ सोल्यूशंस आपके साथ डिस्कस किए हैं। जैसा कि पहला एक न्यूमेरिकल है जिसमें बताया हुआ है कि यूरेनियम 238 जो है वो लेड 206 में जो है जब ये चेंज होता है, डिसइंटीग्रेट होता है, तो आपको अल्फा बीटा पार्टिकल्स कैलकुलेट करने हैं। तो इसको भी आप सेम जैसे मैंने फर्स्ट में आपको समझाया है बिल्कुल उसी तरह आप ये एटॉमिक मासेस को इक्वेट कर लोगे, फिर एटॉमिक नंबर्स को इक्वेट कर लोगे, तो यहाँ से आपके पास अल्फा पार्टिकल्स आ जाएंगे और एटॉमिक नंबर्स को इक्वेट करके आपके पास बीटा पार्टिकल्स आ जाएंगे। फिर उसके बाद न्यूमेरिकल नंबर थर्ड में क्या बताया, थोड़ा सा उन्होंने क्या किया होता है वैसे ही कम्प्लेक्स करने के लिए क्वेश्चन को, अब आपको थोरियम या रेडियम या किसी एलिमेंट की जगह उसने एक्स दे दिया कि ठीक है कोई एक्स एलिमेंट है जिसका एटॉमिक मास बी है, एटॉमिक नंबर ए है और वो किसी स्टेबल आइसोटोप वाई में चेंज हो रहा है, जिसका कि उन्होंने दिया हुआ है atomic mass B minus thirty two है और atomic number A minus ten है। और अब ऐसे न्यूमेरिकल को भी सेम आपने बिल्कुल वैसे ही सॉल्व करना है जैसे आपने प्रीवियसली किया हुआ है कि आपने ये देखो, अगर आपके पास एक्स नंबर, हमें नहीं पता कितने अल्फा पार्टिकल जो है एमिट हो रहे हैं, कितने बीटा एमिट हो रहे हैं, तो हमने एक्स वाई जो है वो लेट कर लिया। तो यहाँ पे आपने इसको इक्वेट कर देना, देखो B is equal to B minus thirty two plus X into four, क्योंकि हमें पता नहीं ना कितने अल्फा पार्टिकल, तो आपने इसको मल्टीप्लाई कर देना इस तरह। और यहाँ पे देखो जीरो इंटू वाई, ठीक है। सो यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करोगे, ये देखिए बी से बी कैंसिल हो जाएगा, अपने आप एक्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, that is eight. Similarly if you want to calculate the value of beta particles, तो आपने ये सारा नीचे वाला सिस्टम, ये वाला एटॉमिक नंबर आपने सारा क्या कर देना है, equate like this, a is equal to a minus ten plus two x minus y. तो यहाँ से देखिए आपके पास जब इसको आप रीअरेंज पूरा कर लोगे, जो कैंसिल आउट हो रहा है कैंसिल आउट करके आपके पास जो है सिंप्लीफाइड फॉर्म में जो है बीटा पार्टिकल्स आ जाएंगे। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपको बताया हुआ है कि अगर uranium 238 with atomic number 92 gets disintegrate to the uranium, uh, thorium, okay, thorium 230 with the atomic number 90, so you have to calculate the number of X and, uh, Y, okay, X और Y यानी अल्फा बीटा पार्टिकल्स आपने कैलकुलेट करने हैं। तो सिमिलर आपने वही ट्रिक जो आपको मैंने बताई है वही आपने यहाँ पे लगा देनी है, तो आपके पास जो है अल्फा बीटा पार्टिकल्स निकल आएंगे during the radioactive disintegration. अब एक अलग तरह का न्यूमेरिकल, ये तो था अल्फा बीटा पार्टिकल्स को कैसे निकालना है, तो आप ये इक्वेट कर लोगे, ठीक है, वो तो आसानी से निकल जाएंगे। अब कई बार उन्होंने क्या किया होता है, आपको बताया होता है कि सपोज कर लो ये आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है, थोरियम, और ये थोरियम का एक बार अल्फा डिके हो रहा है, दो बार बीटा डिके हो रहा है। तो इस केस में आपने क्या करना, पहले इक्वेशन फ्रेम कर लेनी कि अगर ये थोरियम है, यहाँ आपने क्वेश्चन मार्क लगा लो कि हमें नहीं पता क्या बन रहा है, फिर बीटा डिके हो रहा है, फिर हमें नहीं पता, और यहाँ पे भी बीटा डिके हो रहा है, यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क लगा लो, ठीक है। अब देखिए, अब जब अल्फा डिके होगा, you know that the atomic mass decreases by 4 unit, तो आपने थर्टी टू, टू थर्टी टू में से 4 माइनस कर दो तो 228 बन गया, 90 में से 2 माइनस कर दो क्योंकि एटॉमिक नंबर 2 यूनिट कम होगा तो ये 88 बन गया। So you know that the 88 is the atomic number of radon, तो आपने ये रेडॉन लिख दिया, ठीक है। अब ऐसे ही अगर आप बीटा डिके करोगे तो एटॉमिक मास में कोई चेंज नहीं आएगा और एटॉमिक नंबर एक यूनिट बढ़ जाएगा। और ये एक्टीनियम का होता है 89, इसीलिए मैंने कहा था आपको वेरी स्टार्टिंग में कि आप जो है सारे एलिमेंट्स जो हैं वो याद कर लीजिए 81 से लेके 94 तक। फिर ऐसे ही अब देखिए आपके पास ये देखिए एक्टीनियम का अगर बीटा डिके होगा तो 90 एटॉमिक नंबर, वो थोरियम का है। इसका मतलब जो थोरियम 238 है इसकी जब एक अल्फा डिके होता है और दो बीटा डिके होंगे, यानी एक अल्फा पार्टिकल एमिट होगा और दो बीटा पार्टिकल एमिट होंगे, it gets converted to the thorium 228 with atomic number 90। अब ऐसे ही सिक्स्थ अगर हम न्यूमेरिकल देखें तो सिक्स्थ न्यूमेरिकल को थोड़ा सा और घुमाने की कोशिश की है उन्होंने। उसने क्या कहा है कि अगर कोई ये आपके पास लेड है और ये रेडियम है, लेड का बीटा डिके हो रहा है, रेडियम का अल्फा डिके हो रहा है, तो आपको बताना है कि जो एलिमेंट बनेगा उसका एटॉमिक मास कितना और उसका एटॉमिक नंबर कितना है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है आप प्रीवियस वीडियोस भी देख लीजिए जिसको नहीं पता कि अल्फा डिके के दौरान क्या हो रहा है या बीटा डिके के दौरान क्या हो रहा है। तो ये देखिए बीटा में 82 से एक यूनिट बढ़ जाएगा 83, ठीक है, और 83 किसका होता है, बिस्मथ का। तो यहाँ से क्लियर है एटॉमिक मास 210 है और एटॉमिक नंबर 83 है। ऐसे ही आप रेडियम से रेडॉन में ये कन्वर्ट हो रहा है, 226 का जो है आपके पास ये 224 बन जाएगा एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर 86 बन जाएगा और आप ये लिख दोगे। फिर और एक क्वेश्चन साथ में पुट किया है कि ये ग्रुप भी बता दोगे, ग्रुप कौन सा को बिलोंग करता है। तो बिस्मथ आपको पता है कि 15 ग्रुप को बिलोंग करता है और रेडॉन एक नोबल गैस है तो 18 ग्रुप को बिलोंग करेगा। Coming to the seventh question जो है, अब सेवन्थ क्वेश्चन तो सेम वैसे ही बताया हुआ है, वो फर्स्ट वाले की तरह अल्फा बीटा पार्टिकल्स ही आपको निकालने हैं। इसमें ये एग्जाम्पल है थोरियम की, कि थोरियम पोलोनियम में चेंज हो रहा है, ठीक है, आप भी ट्राई करके देख लेना इसको कि थोरियम पोलोनियम में चेंज हो रहा है, ये एक्स ये कर लो अल्फा पार्टिकल और वाई जो है वो beta particle, then equate these atomic masses and atomic number and you will get the alpha particles and the beta particles that are emitted during this disintegration. अब ये देखिए एट्थ क्वेश्चन को। अब एट्थ क्वेश्चन में उसने क्या कहा है कि सपोज कर लो सपोज़ उसने ये आपको दिया हुआ है, गिवन है ये कि एक्टीनियम दिया हुआ है, उसका एटॉमिक आपको नंबर दिया हुआ है, एटॉमिक मास भी दिया हुआ है, ठीक है। फिर पूरी एक स्टेटमेंट फ्रेम की हुई है कि एक्टीनियम है, एक्टीनियम का क्या हो रहा है, Alpha Decay हो रहा है, जो प्रोडक्ट बन रहा है उसका भी आगे Alpha Decay हो रहा है, फिर जो प्रोडक्ट बन रहा है उसका आगे Beta Decay हो रहा है। तो क्वेश्चन कुछ इतना कम्प्लेक्स नहीं है, बस बनाने की उसको स्टेटमेंट में थोड़ा सा कम्प्लेक्स करने की कोशिश की है। तो आपने क्या करना, आपको ये दिया हुआ है एक्टीनियम, पहले आप इसको लिख लीजिए, फिर एरोज पे जैसे मैंने कहा कि पहले लिख लो क्या क्या स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ो, लिख लो कि कौन कौन सा डिके दिया हुआ है। अब जैसे Alpha Decay दिया है तो 227 में से माइनस कर दो ऊपर 4 और 89 में से 2 माइनस कर दो, तो ये आपको पता है कि 87 जो है वो किसका है, एटॉमिक नंबर, ठीक है। फिर ऐसे ही आपने आगे Alpha और Beta Decay कर देना, ये देखो 85 से 86 आ गया, रेडॉन का होता है, ठीक है। सो फिर उसने पूछा हुआ है कि आपको क्वेश्चन में कि जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसका क्या एटॉमिक मास होगा और क्या एटॉमिक नंबर होगा। तो लास्ट वाले का चेक कर लो, एटॉमिक मास 219 है, यहाँ पे 86 जो है इसका क्या है, एटॉमिक नंबर। अब आते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन अनसॉल्व दिया हुआ है कि वही कि थोरियम है वो रेडॉन में चेंज हो रहा है 222 में, और आपके पास Alpha Beta पार्टिकल्स आपने ढूँढने हैं। तो आप ये देख सकते हो, मैंने यहाँ सॉल्व किया हुआ है, ये एग्जाम्पल्स आपको काफी मिल जाएँगे यहाँ पे। Coming to the very last question जो है, अब लास्ट में उसने क्या किया, अब क्वेश्चन खुद ही फ्रेम कर दी कि पोलोनियम है, पोलोनियम का Alpha Decay हो रहा है वो लेड में चेंज हो रहा है, और जो लेड है वो Beta Decay हो रहा है और बिस्मथ में चेंज हो रहा है। अब कहता बताओ कि जो फर्स्ट एलिमेंट था वो कौन से ग्रुप को बिलोंग करता है और जो बिस्मथ है वो कौन से ग्रुप को बिलोंग करता है, और आपको लेड का ग्रुप दिया है अब 14। ये देखो, अब इसको ऐसे क्वेश्चन को आपने कैसे सॉल्व करना है। जैसे ये सपोज ये लेड का उसने दिया हुआ 14 ग्रुप, अब आपको पता है भाई ये ए है, ए का आपने लेट कर लिया, कोई ए एटॉमिक मास है और ये जो है बी इसका एटॉमिक नंबर, Alpha Decay हो रहा मतलब ए माइनस फोर हो जाएगा, बी जो है वो माइनस टू हो जाएगा। इसी तरह फिर बी को अगर आप Beta Decay कर रहे हो तो डी का यूनिट बढ़ जाएगा, वो सी का सी रहेगा आपके पास, ठीक है, एटॉमिक मास। अब अगर इसकी वैल्यू उसने दी है 14, तो चार, चार इसमें से जो है दो यूनिट कम हुए हैं ना, तो अगर ये 14 है तो मतलब बी की वैल्यू क्या होगी 16, तो इसका मतलब पोलोनियम जो है उसका ग्रुप होगा 16। और ये देखिए यहाँ पे जो है 14 से एक यूनिट बड़ा है तो इसका मतलब इसका ग्रुप होगा 15। सो इस तरह आपने ऐसे Numericals निकालने हैं। अगर आपको ऐसे ग्रुप उसने मतलब एक का दिया और दूसरे के आपने निकालने हैं, तो यहाँ पे देखो 16 में से दो माइनस करोगे तभी तो 14 आएगा, ठीक है। सो ये सारे जो थे ये Numericals हैं based upon the Alpha and Beta Decay. So in the next video we'll discuss about the disintegration theories. So stay tuned with the ChemistryDrive With Ravneet. Thank you so much.